इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे कोल इंडिया लिमिटेड के बारे में, जिसने कि क्वार्टर टू के नंबर्स की अनाउंसमेंट जस्ट अभी कर दी है नौ बजे के बाद में। तो चलिए देखते हैं बीओडी का आउटकम क्या देखने को मिल रहा है। तो पहली चीज़ जो कवर हुई है वो क्वार्टर टू के नंबर्स हैं। देन उसके बाद एक काफ़ी अच्छे खासे डिविडेंड की अनाउंसमेंट हुई है, जो कि फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड और जो डिविडेंड है वो पंद्रह रुपये पचहत्तर पैसे, यानी कि फिफ्टीन रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे का है। रिकॉर्ड डेट पाँच नवंबर दो हज़ार चौबीस एज एन रिकॉर्ड डेट देखने को मिल रही। डेट ऑफ पेमेंट की बात करें shall be by twenty fourth of November. तो कंपनी ने काफ़ी अच्छे डिविडेंड की अनाउंसमेंट करी है। इसके अलावा अनदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है, यानी कि बोनस या स्प्लिट से रिलेटेड तो कोई आउटकम नहीं है, बट कंपनी ने काफ़ी अच्छे पंद्रह रुपये से ज़्यादा के डिविडेंड की अनाउंसमेंट जरूर कर दी है आज। तो चलिए देखते हैं कोल इंडिया के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। तो डिटेल्स आपके सामने है, सारे फिगर करोड़ में, क्वार्टर टू की अर्निंग से वन की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर टू का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इस चैनल को भी सपोर्ट करें। सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब बटन आपको प्रेस करना है, उसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। तो पहले बात करते हैं कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कितना रहा, जो कि लास्ट ईयर क्वार्टर टू में थर्टी टू थाउजेंड करोड़ का था, वो इस बार थर्टी थाउजेंड सिक्स सेवेंटी टू पे आ गया। और क्वार्टर वन में थर्टी सिक्स थाउजेंड था, वो इस बार थर्टी थाउजेंड करोड़ पे आया। तो रिवेन्यू इस बार क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह हमें कम होता हुआ देखने को मिल रहा है। मार्केट एस्टिमेट thirty one thousand two hundred seven crore का था, जो कि अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल मार्केट एस्टिमेट से हमें रिवेन्यू इस बार डाउन देखने को मिल रहा है। देन उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि थर्टी फोर थाउजेंड से थर्टी टू पे आ गई, क्वार्टरली थर्टी एट से थर्टी टू थाउजेंड पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी की इनकम डाउन है और ईयरली बेसिस पे भी अगर आप देखेंगे तो आपको इनकम डाउन देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल कंक्लूजन की बात करें तो इनकम इस बार आपको दोनों जगह गिरती हुई देखने को मिल रही और कंपनी के जो रेवेन्यू रहे वो मार्केट एस्टिमेट को भी बीट नहीं कर पाए। देन एक्सपेंसेस की बात करें ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव फोर्टीन से ट्वेंटी फोर वन सिक्सटी वन पे आ गए और क्वार्टरली twenty four two eighty seven से ट्वेंटी फोर वन सिक्सटी वन पे। तो इनकम डाउन है तो एक्सपेंसेस भी क्वार्टर प्लस ईयरली हमें कम देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर टू में एट थाउजेंड फोर्टी एट करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार सिक्स थाउजेंड टू सेवेंटी फोर पे आ गया और क्वार्टर वन में टेन थाउजेंड नाइन फोर्टी थ्री का प्रॉफिट था, वो इस बार सिक्सटी टू हंड्रेड पे आ गया। और मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो एट ट्रिपल फोर करोड़ का एस्टिमेशन लगाया गया था, जो कि बिल्कुल मिस हुआ है। तो बिल्कुल प्रॉफिट डाउन है और मार्केट एस्टिमेट को भी बीट नहीं कर पाए। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा कंपनी के अर्निंग पर शेयर यानी ईपीएस में। प्रॉफिट डाउन है तो ईपीएस भी थर्टीन से टेन पे आ गया ईयरली और सेवनटीन से टेन पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो ओवरऑल दोस्तों रिजल्ट्स के बेसिस पे बिल्कुल गिरावट हो सकती है, प्रॉफिट भी कम है और कंपनी के मार्केट एस्टिमेट भी बीट नहीं हुए। तो आपके पास कोल इंडिया के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।